दोस्तो 17 February class 10th का जो एक्जाम हुआ है science यानि बिग्यान का तो यहां पे second sitting में जो एक्जाम हुआ है उसका हम लोग पूरे अच्छे से यहां पे जितना भी questions है न सभी का हम लोग answer देने वाले हैं तो आप यहां पे क्या करिएगा जो भी answer हम दे रहें आप लोग मिलाते हो चलिएगा आप लोग exam में कितना सही करके आएँ चलिए हम लोग पहला को से यहां पे देखते हैं और पहला कोस्चन में क्या बोल ज़र है पौधे के जनन अंग कहां पाये जाते हैं तो एंसर क्या हो जाएगा option C हो जाएगा push में option C यहाँ पे सही एंसर हो जाएगी आए दूसरा question देखिया और इसमें है mental ने अपने अनुवांसी की परियोग है तो किस पौधे का उपयोग किया था तो एंसर यहाँ पे हो जाएगा matter garden matter का option number यहाँ पे C सही एंसर हो जाएगी आए तीसरा question देखिया और इसमें बोला जा रहा है पारिश्थेतिकी तंत्र में उर्जा का परवा किस दिशा में होता है तो answer यहाँ पे D हो जाएगा किसी वी दिशा में नहीं मतलब यह जो नहीं होता है option D यहाँ पे 3 का right answer हो जाएगी आए चार नवा question देखिया और इसमें क्या बोला जा रहा है ओजन परत्र पाये जाता है कहाँ पर पाये जाता है तो answer हो जाएगा चार का option नवर B यहाँ पे सही answer हो जाएगा कहाँ पे बायू मंडल के उपरी चता में option यहाँ पे B सही answer हो जाएगी और कुछ लोग को यहाँ पे 3 और question का यह answer गलत लग रहा होगा लेकिन यहाँ पे option जो है ना 3 का option D बिलकुल right हो जाएगा D यहाँ पे बिलकुल सही answer हो जाएगी और 4 का सही answer हो जाएगा option और B फिर 5 नवर question देखते हैं और इसमें बूला जारा है क्या चीछ पौदो में गैसो का आदान परदान किसके द्वारा होता है तो answer हो जाएगा रंदर के द्वारा option यहाँ पे क्या हो जाएगा A सही answer हो ज 6 का option और B हो जाएगा right answer यहाँ पे 7 नवर question देखते हैं और इसमें बूला जारा है सजी जीव धारियों द्वारा किस परकार की नाइट्रोजनी पदार्त यानि कचरा का उसरजन होता है तो answer यहाँ पे 7 का हो जाएगा option और D इन में से सभी यहाँ पे हो जाएगा option D यहाँ पे right answer हो जाएगी आईए अब यहाँ पे देखिए 8 नवर question 8 नवर और इसमें बूला जारा है क्या चीज़ तंत्रिका तंत्र की रस्तनात्मक और गम क्रियात्मक इकाही को क्या कहते है तो answer यहाँ पे क्या हो जाएगा neuron यहाँ पे 8 का answer B हो जाएगा neuron option B सही answer हो जाएगी आ आईए 10 नवर question देखिए और इसमें बूला जारा है क्या चीज़ एक उपकरन जो बिद्दूत और जा को यांत्रिक और बदलता है क्या कहलाता है तो यहाँ पे answer 10 का answer option C हो जाना चाहिए वैसे बिद्दूत मोटर को करता ही है आप लोग 10 का यहाँ पे जवाब देखे आया 10 नवर question का option C या फिर option B तो यहाँ पे चलिए अब देखते है क्या 11 नवर question और यहाँ पे 11 में बोला जारा है क्या चीज़ दरपन का सुत्र होता है तो दरपन का सुत्र यहां पे option A यहाँ पे बिल्कुल सही है option 11 का A अब यहाँ पे देखते हैं क्या 13 यानि 13 नवर question इसमें बोला जारा है सवी जीव जन्तों के लिए उरजा का अंतिम सुरोत है तो answer हो जाएगा sun यानि सुरी option C सही answer हो जाएगी फिर अब यहाँ पे है तिल्चट्टा में कितने जोरे स्वास नरंद्र पाये जाते है तो answer य किसमें होती है थारे पौदे में option C यहाँ पे सही answer हो जाएगी ग्रिन प्लांट्स में अब यहाँ यहाँ पे 16 नरं question देखिया और इसमें है क्याशिष फ्लोएम उत्तकों द्वारा कार्वो हाइड्रेड का परिवहन होता है तो answer हो जाएगा किसमें गुलकोस के रोप में option यहाँ पे सही answer हो जाएगी आई यहाँ पे देखते है क्याशिष देखते हैं 15 नरre question और इसमें बोला जा रहा है किसे रसाइनिक दूद कहा जाता है तो answer यहाँ पे हो जाएगा क्या थिस सही एंसर हो जाएगी अब यहाँ यहाँ देखते हैं 18 नरre question इसमें है क्या है the origin of F इसी इजनामक पुस्तक किस ने लिखी तो यहां पर answer क्या हो जाएगा चार्स डार्विन यहां पर सही answer हो जाएगा option A यानि डार्विन option A सही answer हो जाएगी अवाइए उनीचना question देखिए और इसमें बूला जा रहा है क्या चे नेमलिखित में किस माध्यम से परकास की चाल सबसे अधिक होती है किस माध्यम में परकास की चाल सबसे अधिक होती है तो निरवाद में option यहां पर D सही answer हो जाएगा अवाइए यहां पर देखते है 20 ना question और इसमें है बिवबानतर का SI मातरक क्या होता है तो answer हो जाएगा यहाँ पे क्या सिज वोल्ट यहाँ पे सही 20 का right answer option और B सही answer हो जाएगी अब यहाँ पे हम लोग 20 नवा question देख लिए यहाँ पे 21 नवा question देखते हैं और इसमें है गुलकोष का रसाइनिक सोतर निमलिखित में कौन सा है तो यहाँ पे सही answer जो हो जाएगी option और C हो जाएगा C6S12O6 यहाँ पे right answer हो जाएगा 22 का option C सही हो जाएगी आए यहाँ पे देखते हैं 23 नवा question और इसमें है तो answer यहाँ पे क्या हो जाएगा 24 का right answer हो जाएगा option B यानि अंतर गरहन यहाँ पे option B सही answer हो जाएगी 25 नवा question में है परकास की किरने गमन करती है तो सीधी रेखा में स्टेट लाइन में option A यहाँ पे सही answer हो जाएगी यहाँ पे देखते हैं क्या next question और यह है 26 नवा question इसमें बोला जाएगा निमलीखित में कौन lens की छमता का मातरक है तो यहाँ पे answer हो जाएगा डियोक्टर यहाँ पे oxygen C सही answer हो जाएगी फिर हम देखते है 27 नवा question इसमें है किस रंग का बिचलन नियूनतम होता है तो answer यहाँ पे 27 का right answer क्या हो जाएगी oxygen A हो जाएगा यानि लाल रंग का oxygen A answer सही हो जाएगा red अब यहाँ पे देखते है 28 और इसमें बूला जा रहा है battery से किस परकार की धारा प्राप्त होती है तो answer हो जाएगा direct current यानि द्रिश्ट धारा यहाँ पे DC हो जाएगा option B सही answer हो जाएगी फिर यहाँ पे देखे 29 और इसमें बूला जा रहा है कि रसाइनिक अविकरिया में भाग लेने वाले पदार्थ को कहा जाता है तो अविकर कहा जाता है option A यहाँ पे सही हो जाएगी फिर हम यहाँ पे देखते है 30 यानि 30 ना question इसमें है toothpaste कैसा होता है तो यह चारी होता है option यहाँ पे B सही answer हो जाएगा option B यहाँ पे सही हो जाएगी फिर हम यहाँ देखते है 30 के वाद 31 नवर question और इसमें है क्या सिस निमलीखित में कौन बिद्धुत का सुचालक है तो answer यहाँ पे क्या हो जाएगा बिद्धुत का सुचालक कौन सा है तो यहाँ पे answer C हो जाएगा यानि ग्रेफाइड यहाँ पे सही answer हो जाएगा option C right हो जाएगी तो आप 32 नवर question में देखते हैं इसमें है निमलीखित में कौन कार्वॉक्सिल समू है तो यहाँ पे answer हो जाएगा option C यहाँ पे right answer हो जाएगी फर यहाँ पे देखते हैं 33 नवर question इसमें है आवर सारनी के परधम बर्ग के सदस्य होते हैं यहाँ पे सही answer 33 का option C हो जाएगा यानि चारदा तो यहाँ पे सही answer हो जाएगी फर हम यहाँ पे देखते हैं 34 नवर question और इसमें है निमलीखित में कौन प्राकिर्तिक संसाधन नहीं है तो यहाँ पे सही answer 34 का option number D हो जाएगा यानि जीवधार यहाँ पे 33 का सही answer हो जाएगी फर हम यहाँ पे देखते हैं क्याजिस 35 और इसमें है परकास के प्रावरतन के कितने नियम होते हैं तो 35 का answer option number D हो जाएगा यानि परकास के प्रावरतन के total 2 नियम होते हैं option number D यहाँ पे सही answer हो जाएगी फिर अब यहाँ पे देखते हैं 37 और question और इसमें है निमलीखित में किस धातू से solar cell बना होता है निमलीखित में किस धातू से solar cell बना होता है तो answer यहाँ पे क्या हो जाएगा 37 का option number D हो जाएगा यहाँ पे शिलिकन यहां पे सही अंसर हो जाएगी अब आज यहां पे 38 नहीं कुस्षन देखते हैं और इसमें है निमलिखित में कौन लवन है तो यहां पे 38 और इसका right answer option नमर C हो जाएगा K2SO4 यहां पे right answer हो जाएगी फिरव यहां पे 39 और इसमें है निमलिखित में सबसे भारी धातू कौन सा है निमलिकित में सबसे भारी धातू कौन सा है तो यहाँ पे सही answer क्या हो जाएगी यहाँ पे option A, B, C, F, D क्या होगा यहाँ पे 39 और इसमें थोड़ा सा confusion है इसका answer क्या होगा आप लो क्या जवाब देखिया है वो आप नीचे comment करें 39 का क्या answer हो जाएगी आए बागी question हम आपको बता रहे हैं इसका right answer क्या होगा और 14 और question है इसमें इथेन के एक अनू में कितने सह सही होजग बंधन है तो यहाँ पे 40 और इसका right answer हो जाएगा option number D यानि 7 option D यानि 7 यहाँ पे सही answer हो जाएगी अब यहाँ पे 41 और question में बोला जा रहा है किसकी उपस्तिती के कारण पौधे का रंग हरा होता है तो answer यहाँ पे option A हो जाएगी फिर हम लोग यहाँ पे देखते हैं 42 और question में है पौधे में उस सर्ची पदार्थ है तो यहाँ पे answer क्या हो जाएगा 42 और इसका right answer हो जाएगा option D यानि इन में से सभी यहाँ पे सही answer हो जाएगा तीनो जो है यहाँ पे उस सर्ची पदार्थ है अब यह देखते हैं यहाँ पे 43 और question और इसमें है क्या सिस टेहरी बांध का निर्मान किस पर्देश में किया गया है तेहरी बांध का निर्मान किस पर्देश में किया गया है उत्तर पर्देश में उत्राखंड में राजस्थान में या फिर मद पर्देश में तो यहाँ पे सही answer हो जाएगा option B यानि उत्राखंड यहाँ पे option B option b हो जाएगी अब यहांपे देखते है 45 और इसमें क्या बूला जाँ रहा है पाद 47 नर कोस्टन इसमें बोला जा रहा है क्या चीज मनुस्य के ब्रिक निम्ड में किस्चे संबंदित है ते अंसर यहां पर क्या हो जाएगा 47 का राइट अंसर ऑप्शन D हो जाएगा उस सर्जन यहां पर सही अंसर हो जाएगी फरम यहां पर 48 नर कोस्टन देखते हैं इस में से आपको 40 का जवाब देना था आप लोग यहां पर बताएगे 40 में से आप लोग एक्जाम में कितना कोस्टन जो है सही करका है वह आप हमें नीचे कमेंट करिएगा साथ में अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर लिजिए और चैनल को सब्सक्